मेरे सभी प्यारे विद्यार्थियों और शिक्षक साथियों को मेरा नमस्कार। हाँ, बहुत दिनों से Class-9 के स्टूडेंट डिमांड कर रहे थे कि हम उनके लिए डू एज डायरेक्टेड पे वीडियो बनाएँ, जो कि Class-9 की Remedial Module में दिए गए हैं। तो इसलिए आज हम लेकर आए हैं डू एज डायरेक्टेड, जो कि माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल के द्वारा प्रिस्क्राइब्ड Remedial Module में दिए गए हैं। और डू एज डायरेक्टेड का मतलब होता है जैसा कहा गया है वैसा करें। और ये क्वेश्चन आपको क्वेश्चन नंबर 8 में आता है क्वेश्चन पेपर में, और कुल 5 क्वेश्चन आपके लिए होते हैं। और जो आपके Remedial Module में डू एज डायरेक्टेड दिए गए हैं, इसमें से सबसे पहले जंबल वर्ड दिए गए हैं, जिनको रीअरेंज करके हमको मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है। तो प्रॉब्लम ये आती है कि हम जंबल वर्ड को किस तरह जमाएँ कि वह एक मीनिंगफुल सेंटेंस बन जाए। इसके लिए हमको ये जानना ज़रूरी है कि सेंटेंस होता क्या है। तो अगर हम सेंटेंस की डेफिनेशन की बात करें तो sentence is a group of words which gives a complete sense. मतलब शब्दों का ऐसा समूह जिसका पूर्ण अर्थ निकलता है वाक्य कहलाता है। मीन्स हमको शब्दों को इस तरह से जमाना है कि उनका पूर्ण अर्थ निकले। तो हो सकता है डेफिनेशन आपको समझ में ना आई हो, इसके लिए हम एक हिंदी का उदाहरण देखते हैं। यहाँ पे हम कुछ वर्ड ले रहे हैं, जैसे खाता, राम, है, आम। तो ये कुछ वर्ड हैं और आप देख रहे हैं कि ये एक निश्चित क्रम में नहीं है, अतः इनका कोई भी अर्थ नहीं निकल रहा है। खाता, राम, है, आम, आप ऐसे बोलेंगे तो कोई नहीं समझ पाएगा कि आप क्या कहना चाहते हैं। और इसी को हम यदि एक निश्चित क्रम में जमा दें, राम आम खाता है, तो यह एक मीनिंगफुल सेंटेंस बन जाता है। तो अब ये एक निश्चित क्रम क्या है? तो हिंदी में इसका एक निश्चित क्रम जो है वह है पहले कर्ता, इसके बाद कर्म आता है और उसके बाद क्रिया। यदि हम हिंदी में इस क्रम से शब्दों को जमाते हैं तो वह एक वाक्य बन जाता है। इसी प्रकार इंग्लिश में भी शब्दों को यदि हम एक निश्चित क्रम में जमाएँ तो वह भी एक मीनिंगफुल सेंटेंस बन जाता है। और इंग्लिश में इसका क्रम होता है, पहले सब्जेक्ट मीन्स कर्ता, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब मीन्स सहायक क्रिया, उसके बाद मेन वर्ब मतलब मुख्य क्रिया, उसके बाद ऑब्जेक्ट या अदर वर्ड आते हैं। तो इस क्रम में हमको जंबल वर्ड्स को जमाना होता है जिससे वह मीनिंगफुल सेंटेंस बन जाए। तो सब्जेक्ट का मतलब होता है सेंटेंस में हम जिस विषय की बात करें, और वर्ब आपको पता ही है, जो भी काम होता है वह वर्ब होता है, और यदि क्या और किसको का जवाब जो मिलता है वह उसका ऑब्जेक्ट होता है। तो जैसे कि आपके रेमेडियल में पहला जंबल जो वर्ड्स हैं वो दिए हुए हैं, our we protect should forest. तो इसमें सब्जेक्ट हमारा है वी, क्योंकि हम वी की बात कर रहे हैं, हेल्पिंग वर्ब है शुड, और our forest तो वर्ब हो नहीं सकती, तो इसमें वर्ब है प्रोटेक्ट और our forest जो वाक्य के वर्ड हैं। तो इस प्रकार से आपका सेंटेंस बनता है we should protect our forest. अगले जंबल वर्ड्स में हमको ध्यान देना है कि इसमें क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, that means कि इसको हमको इंटरोगेटिव सेंटेंस बनाना है। और इसका जो स्ट्रक्चर होता है इसमें हेल्पिंग वर्ब आगे आ जाती है, उसके बाद subject, then main verb, object and other word आते हैं, और इसके बाद हमको क्वेश्चन मार्क भी लगाना होता है। तो इसमें हेल्पिंग वर्ब दी हुई है can, subject है you, main verb है गिव, ऑब्जेक्ट है मी एंड अदर वर्ड है your pen. तो इसका जो सेंटेंस बनेगा can you give me your pen और क्वेश्चन मार्क। अब देखिए नेक्स्ट जंबल वर्ड्स को, इसमें कैमल जो है वो नाउन है, ज़्यादातर सब्जेक्ट आपका नाउन ही रहेगा या प्रोनाउन। तो इनको यदि हम रीअरेंज करेंगे तो हमारा जो आंसर बनेगा camel has a big hump on its back. यहाँ पे हैज़ जो है वह मेन वर्ब ही है, और आप इनको पहचानें कि यदि हेल्पिंग वर्ब के रूप में आई है तो आप हेल्पिंग वर्ब के बाद मेन वर्ब लगाएंगे, और नहीं तो जो हेल्पिंग वर्ब है वही मेन वर्ब का काम करेगी।
और जो हमारा फोर्थ जंबल वर्ड्स हैं, वे हैं coloured bus children we saw full of a yellow. और इनको यदि हम जमाते हैं तो हमारा सेंटेंस बनता है we saw a yellow coloured bus full of children. अब यहाँ पे चिल्ड्रन भी हो सकता था सब्जेक्ट, बट we के साथ सा दिया हुआ है, मीन्स सब्जेक्ट और उसके बाद वर्ब दी हुई है। इससे हम पहचान जाते हैं कि यही हमारा सब्जेक्ट है। Now it's your turn. आपको हम कुछ जंबल वर्ड्स दे रहे हैं, आप इनको रीअरेंज करके हमको कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि इससे कौन सा सेंटेंस बनेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay tuned and keep going on your study. Thank you.